पति पत्नी का रिष्टा एक नाजुक डो से बनता होता है जहाँ विश्वास काफी आउशक है लेकिन इसी पवित्र रिष्टे को समाज में फैले अराचक तत्व मजाग बना देते हैं कुछ ऐसा ही मामला 38 वर्षियस समीरा फातिमा गुलाम गौस पठान की जिंदगी में खटा जहाँ पती नहीं समीरा पर हनी ट्राप का आरुब लगाती वे मांसिक प्रतार नाकी है आए जानते हैं पूरा मामला दरसल समीरा फातिमा गुलाम गौस पठान पेशे से हाइस्कूल की टीचर है जो पिछले 11 साल से एक ही हाइस्कूल में जॉप करी है लेकिन इसे पीच उसके पती गुलाम गौस पठान पिछले कुछ दिनों से अपनी परिवार के साथ मिलकर समीरा की मांसिक प्रतार ना कर रह उसे परिशान क्या जा रहा है समीरा ने बताया कि 2022 में गुलाम गौस पठान से उसकी पैचान हुई और जबरदस्ति से गुलाम ने रन निती रश्तिवे समीरा फातिमा से शाति कर ली आपको बता दे कि समीरा का पहले ही 2019 में उसकी पूर्वपति से अनबन के चलते तला को चुका था जो कि चार साल से अपनी पती से अलग रही थी इसे पेच गुलाम और समीरा का फेस्बूक के सरिये संपर्क प्रस्तावित हुआ लेकिन शादी के बाद समीरा को उसके पती द्वारा बड़ी मात्रा में प्रतारित क्या जा रहा है जहां मंत्राले तक जाकर समीरा पर हनी ट्रेक का गुणा दर्श करने की बार भी गुलाम को उस पतान एवं उसके परिवाज जनौने की है जिसके चलते पुरे मामली की सच्चाई बया करने की उतने से समीरा फातिमा गुलाम को उस.पथान बारा पैद्र पर एचित क producer's का आयना तका जा समीरा ने मामली की मेरा नम समीरा फात्मा, वाइफ अफ गुलाम वास पठान है और मैं एक टीचर हूँ है स्कूल में और ग्यारा साल से एक ही स्कूल में जॉब कर रही हूँ और ट्वेंटी त्री एर्स से मैं कामटी में हमारा जो घर एड्रेस हमारा उस पे रहते हैं अब मेरे हजबन मुझ पर हनी ट्रेफिंग का इल्जाम लगा रहे है अब मैं यह सोचिए कि अगर मैं एक प्रोफेशनल हनी ट्रेफिंग करने वाली लेडी हूँ तो मैं क्या एक जगह पे जॉब कर सकती हूँ या एक घर में रह सकती हूँ या यह मुझे अगर पैसे दिये हैं तो मुझसे साड़ी ग्यारा लाग रुपे लेने के बाद दिये थे तो कोई एक प्रोफेशनल हनी ट्रेपर जो है वो अकाउंट में पैसे लेगा क्या एक जो पोमानेंट अकाउंट है जो 2006 से बना हुआ है एक अलग सा उनकी मैंटेलिटी है जिसने हैं मदद किया उसके साथ में यह करना और बार बार बच्चा oc कर दो मंतरा ले चला जाओंगा यहां जाओंगा वहां जाओंगा मैं एक बार अपनी लाइफ में 2019 में एक यह चाहती हूं कि मेरे उपर कोई जूटा केस ना हो और कोई मसला ना हो मैं इसलिए आप लोगों को बता रही क्योंकि इन्होंने शायद सेटेडे को प्रेस कॉन्फरेंस लिए तो मुझे पता चला तो फिर यहां आना पड़ा बात बेटी के बात चला था उनकी बेटी और उ मेल मेंबर नहीं है इसलिए मैंने चाहा था अधरवाइज कोई अपनी लाइफ थोड़ी खराब करना चाहता है कैसे भी बस निप जाए एक लाइफ टाइम एक साहरा हो जाए एक हस्बेंड का नेम हो जाए विदाउट हस्बेंड नेम बहुत सारे चीज़े सफर करनी हस्बेंड आगे थे मेरी लाइफ में तो एक सुकून था कि वहां का प्रेशर मेरा खतम हो गया था बहुत कुछ मेंटल हरास्मेंट एक लेडी आप भी एक लेडी आप बाहर जाती होंगी तो आपको समझने आता होंगा कैमरा परसन अजित कुवर के साथ मनिश टेमरी के रिपोर्ट